जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का study Exam Academy में। आज अपनी क्लास इंडिया जीके की होगी, यानी कि मुगलों का इतिहास। ये क्लास इसकी ऑलरेडी पहले हो चुकी है। ये क्लास चाहे आप कोई भी एग्जाम दे देना, चाहे रेलवे का हो, चाहे वनरक्षक, वनपाल, एसआई, इसके अलावा ग्राम सेवक, पटवार, सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए आज की क्लास को। यदि आपको आंसर आ रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया? ए है शेरशाह, बी अकबर, सी शाहजहां और डी है हुमायूं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पर ए हो जाएगा, शेरशाह सूरी के द्वारा। दिल्ली का जो पुराना किला था उसका निर्माण शेरशाह के द्वारा करवाया गया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और दिल्ली का जो लाल किला है उसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताएं। सेकंड आपके सामने हमीदा बानू बेगम थी। कौन थी हमीदा बानू? ए है अकबर की माता थी, बी है हुमायूं की माता का नाम, सी हुमायूं की पुत्री और डी इनमें से कोई नहीं। तो हमीदा बानू कौन थी? ये अकबर की माता थी। मुगल सम्राट जो अकबर था उसकी माता का नाम हमीदा बानू था। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या तीन आपके सामने स्क्रीन पर, अकबर के संरक्षक बैरम खां का पतन कब हुआ? आपको पता होगा कि जब हुमायूं की मृत्यु हो गई थी उसके बाद जो अकबर था मुगल सम्राट, उसका जो संरक्षक था इसका देखभाल किसने की थी? बैरम खां ने की थी। तो बैरम खां की बात करें तो इसको बाद में अकबर ने ही मरवा दिया था। इस बैरम खां को कब मरवाया था ये यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा, पंद्रह सौ साठ ईस्वी में। कब? पंद्रह सौ साठ में। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अमरकोट, जिसे उमरकोट भी बोलते हैं, राजा वीरसाल के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अमरकोट के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ? बाबर, हुमायूं, अकबर या जहांगीर? तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है, वो सी हो जाएगा, अकबर का हुआ था। अकबर का पूरा पूरा नाम यदि पूछा जाए तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, हुमायूं का पुत्र था अकबर। नेक्स्ट, अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया था? ए है मालवा विजय, बी गोंडवाना विजय, सी गुजरात विजय और डी है असीरगढ़ विजय। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, मालवा विजय के बाद। मैं पूरा मुगला मुगलों का इतिहास आपको कंप्लीट करवाने जा रहा हूं। एक क्लास इसकी ऑलरेडी पहले हो चुकी है। प्रश्न संख्या छः, शेरशाह ने असरफी रुपया दाम नामक नए सिक्के चलवाए, वे जिन धातु से बने होते थे। तो शेरशाह सूरी ने जो सिक्के चलवाए थे वो किस धातु के बने थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, सोना, चांदी और तांबा। किसके बने थे? सोना, चांदी और तांबे के। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सेवन, अकबर ने किससे कविराज या कविराज की उपाधि दी थी? अकबर के द्वारा किसको दी गई थी कविराज की उपाधि? बीरबल, अबुल फजल, फैजी या खाने खाना। इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, बीरबल। किसको दी थी? बीरबल को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शेरशाह द्वारा निर्मित सड़क व सराय अफगान साम्राज्य की धमनियां थी, ये उक्ति किसकी थी? आपको पता होगा शेरशाह सूरी ने ग्रांड ट्रैक रोड का निर्माण करवाया था, तो ये जो रोड थी ये अफगान साम्राज्य की धमनियां थी, ये कथन किसका है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो यहाँ पर डी हो जाएगा, के आर कानूनगो का। नेक्स्ट, पर्दा शासन 1560 से 1564 ईस्वी के लिए जिम्मेदार अतका खेल या हरमदल की सर्वे प्रमुख सदस्यता थी। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। जो हरमदल होता था मुगलों का, जिसके अंदर महिलाएं रहती थी, उसकी प्रमुख सदस्य महिला कौन थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो आप सभी को आता ही होगा। प्रश्न संख्या नौ का राइट आंसर ए हो जाएगा, महामंगा। कौन थी? महामंगा। आपने जोधा अकबर सीरियल देखा होगा, उसमें देखा होगा महामंगा को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या दस, दहशाला बंदोबस्त किससे संबंधित है? दहशाला बंदोबस्त किससे संबंधित है? ए बीरबल, बे अबुल फजल, से टोडरमल और दह इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो से हो जाएगा, टोडरमल। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शेरशाह कालीन प्रशासन में कानूनगो का काम क्या था? काफी अच्छा प्रश्न है। कानूनगो का क्या काम था? भूमि संबंधी रिकॉर्ड को रखना, भू राजस्व वसूल करना, ए और बे दोनों या ए और इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है प्रश्न संख्या ग्यारह का वो ए हो जाएगा। कानून को कौन होते थे? ये भूमि संबंधी रिकॉर्ड को रखने का काम करते थे। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बारह, अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान कौन सा था? ए मालवा विजय, बी हल्दी घाटी युद्ध, से है गुजरात विजय और दे है यहाँ पर असीरगढ़ विजय। तो इसका जो राइट आंसर है वो दे हो जाएगा, असीरगढ़ विजय। और सबसे पहला कौन सा था? मालवा विजय। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या तेरह आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। अकबर के नवरत्न में से एक बीरबल किस अभियान के समय मारे गए? अकबर का जो नवरत्न था बीरबल, वो किस अभियान में मारा गया? गुजरात के विद्रोह को दबाते समय, यूसुफजाइयों के विद्रोह को दबाते समय, मिर्जाओं के विद्रोह को दबाते समय या उज़्बेकों के विद्रोह को दबाते समय? तो इसका जो राइट आंसर, ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, तो इसका राइट आंसर बे हो जाएगा, यूसुफजाइयों के विद्रोह को दबाते समय।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न इतिहासकारों में से किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? किस इतिहासकार ने कहा है कि इस्लाम का शत्रु कौन था? अकबर था। तो इसका राइट आंसर बे हो जाएगा बदायूनी ने। जो ये बदायूनी है इसने हल्दी घाटी का जब युद्ध हुआ था अकबर की सेना और महाराणा प्रताप की सेना के बीच में 18 जून 1576 में, तो इस युद्ध को अपनी आंखों से देखने वाला एकमात्र कवि कौन था? ये बदायूनी था। नेक्स्ट, जहांगीर के आदेश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी थी? अबुल फजल ये भी अकबर के नवरत्नों में से एक थे और जहांगीर जो कि सलीम जो कि अकबर का पुत्र था, इसके कहने पर अबुल फजल की हत्या किसने की थी? इसका राइट आंसर ए हो जाएगा वीर सिंह बुंदेला। किसने की थी? वीर सिंह बुंदेला ने। प्रश्न संख्या 16 स्क्रीन पर आ चुका है आपके सामने। अकबर ने किसे कंठा भरणवाणी विलास की उपाधि दी? ए बीरबल, बे तानसेन, से है फैजी, डी है वेजू बावरा। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा। आपको पता होगा अकबर के दरबार में नवरत्नों में से एक थे संगीतज्ञ, जो संगीत में माहिर तानसेन, तो तानसेन को ये उपाधि दी गई। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 17, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? ए अकबर, बे है जहांगीर, से शाहजहां और द है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पर हो जाएगा बे जहांगीर। मेवाड़ और मुगलों के साथ संधि किसके द्वारा की गई थी? अकबर के द्वारा नहीं की गई थी। यह संधि हुई थी सलीम, जो अकबर का पुत्र था जहांगीर, जिसका दूसरा नाम क्या है? जहांगीर, और इसका बचपन का नाम सलीम था। इसके बीच में और इधर मेवाड़ के जो महाराणा थे, कौन थे? महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह, इन अमर सिंह के बीच में हुई थी संधि। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 18, मैंने अपना राज्य अपनी प्यारी बेगम के हाथों एक प्याला शराब और एक प्याला शोरबे के लिए बेच दिया, ये किसकी उक्ति है? ए जहांगीर, बे शाहजहां, से औरंगजेब और द इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या 18 का राइट आंसर ए हो जाएगा, ये है जहांगीर की। किसकी है? जहांगीर की। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 19, जो चित्रकला के शत्रु है मैं उनका शत्रु हूं, किस मुगल शासक ने कहा था? ए अकबर, ब है जहांगीर, से शाहजहां और द है औरंगजेब। इसका जो राइट आंसर है वो बे हो जाएगा जहांगीर। किसने कहा था? जहांगीर ने कहा था। चैनल पर नए हो तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।
हमारा Telegram Channel है study Exam Academy, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसको आप ज्वाइन कर लें, क्योंकि उसके अंदर आपको इसकी PDF भी मिल जाती है। प्रश्न संख्या 20, किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया था? किस शासक के काल में निकला था कंधार? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब? प्रश्न संख्या 20 का राइट आंसर ए हो जाएगा, जहांगीर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मराठों एवं अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? ए है जहांगीर, बे शाहजहां, से औरंगजेब और दे है इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या 21 का राइट आंसर ए हो जाएगा, जहांगीर। नेक्स्ट, शाहजहां के समय कौन सी घटना नहीं हुई? प्रश्न संख्या 22, जुंजार सिंह बुंदेला का विद्रोह, खान जहां लोधी का विद्रोह, पुर्तगालियों का दमन, महावत खां का विद्रोह। तो जहांगीर शाहजहां के समय कौन सी घटना नहीं हुई थी? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, महावत खां का विद्रोह नहीं हुआ था, बाकी सारी घटनाएं हुई थी। प्रश्न संख्या 23, शाहजहां का मूल नाम क्या था? ए खुर्रम, बे खुसरो, से सलीम और दे है इनमें से कोई नहीं। तो शाहजहां का जो मूल नाम था वो था खुर्रम। क्या था? खुर्रम। और जहांगीर का था सलीम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शाहजहां ने किसे कहा शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी? शाहजहां ने किसको दी थी शाह इकबाल व शाह बुलंद की उपलब्ध उपाधि? ए है दारा शिकोह, बे शाह शुजा, से औरंगजेब और दे है मुराद। प्रश्न संख्या 24 का राइट आंसर ए हो जाएगा, दारा शिकोह। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 25 की ओर। शाहजहां ने किसे मलका ए जमानी की उपाधि दी थी? मुमताज महल को, बे है सलीमा बेगम, से है हमीदा बानो और डी है लाड मलिका। प्रश्न संख्या 25 का जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा, मुमताज महल को। नेक्स्ट, भारत के चार बाग शैली का प्रथम मकबरा है, यानी भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा किसका है? हुमायूं का मकबरा, बे अकबर का मकबरा, से है जहांगीर का मकबरा और दे है औरंगजेब का मकबरा। प्रश्न संख्या 26 का जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा, हुमायूं का मकबरा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का कोल कहलाता है? ए है जहांगीर, बे शाहजहां, से औरंगजेब और दे है अकबर। प्रश्न संख्या 27 का राइट आंसर बे हो जाएगा, शाहजहां।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासनकाल में उत्पन्न हुई? ए है जहांगीर, बे शाहजहां, से औरंगजेब और डे है बहादुर शाह। प्रश्न संख्या 28 का राइट आंसर से हो जाएगा औरंगजेब के काल में। औरंगजेब के काल में ही जागीरदारी संकट सर्वप्रथम उत्पन्न हुआ था। नेक्स्ट, जहांगीर ने किस चित्रकार को फारस के शाह एवं उसके अमीरों का छवि चित्र बनाने के लिए फारस भेजा यानी ईरान भेजा था? किस चित्रकार को भेजा गया था जहांगीर के द्वारा? ए है बिशनदास, बे उस्ताद मंसूर, से अब्दुल हसन और दे है लाल खां। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा बिशनदास को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ए दिलकुशा के रचनाकार कौन थे? भीमसेन, बी है सुजन राय, से ईश्वरदास नागर और दे है चंद्रभान। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा भीमसेन, भीमसेन सक्सेना। नेक्स्ट, अकबर नामा किसने लिखा था? अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया? अकबरनामा किसने लिखा था? अब्दुल रहीम खाने खाना। यानी अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया? इसका जो राइट आंसर है वो यहाँ पर दे हो जाएगा अबुल फजल। अकबरनामा किसने लिखा था? अबुल फजल ने लिखा था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 32, एतमाद उद दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया? ए अकबर, बे जहांगीर, से नूरजहां, दे है शाहजहां। इसका राइट आंसर से हो जाएगा नूरजहां। नेक्स्ट, राजपुताना के निम्न राज्यों में से किसने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? ए आमेर, बे मेवाड़, से मारवाड़, दे है बीकानेर। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा मेवाड़। मेवाड़ एक ऐसी रियासत थी जिसने कभी भी अकबर की गुलामी स्वीकार नहीं की थी। नेक्स्ट, जहांगीर को दफनाया गया। जहांगीर को कहां पर दफनाया गया था? प्रश्न संख्या 34, आगरा, दिल्ली, लाहौर या श्रीनगर। इसका राइट आंसर से हो जाएगा लाहौर में। लाहौर वर्तमान में कहाँ है? पाकिस्तान में। प्रश्न संख्या 35, किस मध्यकालीन शासक ने पट्टा एवं काबिलियत की प्रथा आरंभ की थी? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेरशाह या अकबर? इसका राइट आंसर से हो जाएगा शेरशाह ने। तो ये टोटल 35 परसेंट थे आज की क्लास में। इंडिया जीके के क्लास कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि गवर्नमेंट जॉब की महत्वपूर्ण अपडेट और महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आपको समय समय पर हमारी टीम के द्वारा मिलती रहें। धन्यवाद, जय हिंद। दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।